Success classes परिवार में आप सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज मैं character of a happy like life नामक पाठ आप लोगों को पढ़ाने जा रहा हूँ। यह पाठ सर हेनरी वाटन ने लिखा था, जो एक सेवेंटीन सेंचुरी के एक बहुत ही जाने माने स्कॉलर थे मतलब एक विद्वान थे और वह एक क्रिटिक भी थे, आलोचक भी थे। और सर हेनरी वाटन पंद्रह ईस्वी में केंट नामक स्थान पर इंग्लैंड में पैदा हुए थे और ये बहुत ही विद्वान थे। इन्होंने विंचेस्टर और क्वींस कॉलेज में से इन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा पाई। उसके बाद ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में भी पढ़े और उसके बाद इन्होंने मिडल टेंपल नामक स्कूल में भी दाखिला लिया। ये बहुत ही विद्वान थे, इन्होंने कई कविताओं को लिखा है और उसमें से character of a happy life नामक पाठ इनका बहुत ही प्रचलित है और इसे आपके सिलेबस में भी शामिल किया गया है। इस पाठ में श्रीमान हेन, सर हेनरी वाटन महोदय आपको एक प्रसन्न जीवन के व्यक्ति के चरित्रों का यहाँ पर वर्णन करते हैं और हमें ये बताते हैं कि एक जो बहुत ही प्रसन्न जीवन का जो व्यक्ति होता है, उसका व्यक्तित्व कैसा होता है, उसके कार्य कैसे होते हैं, उसके अंदर कौन से ऐसे गुण होते हैं जिससे वह व्यक्ति अपना जीवन पूरी तरह प्रसन्नता पूर्वक व्यतीत करता है और वह एक हैप्पी कैरेक्टर का वह व्यक्ति बन जाता है, उसका पूरा जीवन प्रसन्नता में बीतता है। तो श्रीमान, हम लोग आप, हम आगे के पाठ पर चलते हैं और पाठ के बारे में जानते हैं कि श्रीमान हेनरी वॉटन ने हमें इस पाठ के माध्यम से क्या बताया है। सबसे पहले पहली लाइन में लिखते हैं कि how happy is he born or taught. एक प्रसन्न जीवन के व्यक्ति की बात करते हैं यहाँ पर हेनरी वाटन और उसके बारे में बताते हैं कि how happy मतलब कितना प्रसन्न इज़ होता है। होता है, होती है, होते हैं, रहता है, रहती है, रहते हैं। जब इस प्रकार के वाक्यों से, ऐसे वर्ब से जब हमें किसी भी एक ऐसी चीज़ का वर्णन होता है जो एक सनातन तक चलने वाली जो चीज़ें होती हैं, वहाँ पर उसके लिए अंग्रेजी इज़, एम, आर प्रयोग किया जाता है। जैसे सूर्य गर्म होता है, सन इज हॉट. इस प्रकार से इज का जो प्रयोग होता है वह होता है, होती है, होते हैं के अर्थ में एक स्पिरिचुअल ट्रुथ बताने के लिए हमेशा प्रयोग किया जाता है। हाउ हैप्पी, कितना प्रसन्न, इज होता है, ही वह, वह मतलब एक प्रसन्न जीवन का व्यक्ति जो प्रसन्न रहने वाला व्यक्ति होता है, वह मतलब एक प्रसन्न रहने वाला व्यक्ति कितना प्रसन्न होता है, बार्न मतलब जन्म से, आर अथवा टाट अथवा शिक्षा से। एक प्रसन्न रहने वाला व्यक्ति किस प्रकार से, मतलब वह कितना अपनी जीवन और अपने जन्म से और अपनी शिक्षा से वह कितना प्रसन्न होता है, मतलब बहुत प्रसन्न होता है। दैट जो सर्वथ सेवा करता है, मतलब कार्य करता है, नाट नहीं एनदर्स दूसरों की विल इच्छा के अनुसार। वह व्यक्ति मतलब एक प्रसन्न व्यक्ति अपनी जीवन से, अपनी शिक्षाओं से, अपनी जन्म से वह कितना प्रसन्न होता है जो दूसरों की इच्छा के अनुसार कार्य नहीं करता है। हुज आर्मर, जिसका कवच, इज होता है, हिज उसका, ऑनेस्ट ईमानदार, थाट विचार, जिसका कवच उसका ईमानदार विचार होता है, जिसका कवच उसका ईमानदार विचार होता है। एंड सिंपल ट्रूथ और साधारण सत्य, हिज उसकी अटमोस्ट स्किल सर्वोत्तम योग्यता होती है। जिसका कवच उसका ईमानदार विचार होता है और, और साधारण सत्य उसकी सर्वोत्तम योग्यता होती है। उसकी सबसे बड़ी योग्यता उसका साधारण सत्य होता है। हुज पैशंस जिसका मनोवेग, नाट नहीं हिज उसका मास्टर मालिक आर होता है। जिसका मनोवेग उसका मालिक नहीं होता है। हुज सोल जिसकी आत्मा इज होती है स्टिल हमेशा प्रिपेयर्ड तैयार फॉर डेथ मौत के लिए। जिसकी आत्मा हमेशा मौत के लिए तैयार होती है, अर्थात जो व्यक्ति मृत्यु से बिल्कुल भयभीत नहीं होता है, जिसके मनोवेग, जिसके मन में उठने वाले वेग, जैसे हमारे मन में तमाम प्रकार के वेग आते हैं कि पढ़ते समय हमारे मन में विचार आता है टीवी देख लें, और फिर विचार आता है और किसी कार्य को कर लें, लेकिन जो अपने मनोवेग के अनुसार कार्य नहीं करता है, अर्थात जो जो चीजें उसके लिए उपयोगी हैं उसको समझकर उसके अनुसार कार्य करता है, अपने वह मनोवेग का वह दास नहीं होता है, गुलाम नहीं होता है, वह व्यक्ति एक प्रसन्न जीवन का व्यक्ति होता है।
अनटाइड, बंधन मुक्त होता है। अन टू से the world, संसार से विथ केयर, चिंताओं से। जो संसारिक चिंताओं से एकदम स्वतंत्र होता है, अर्थात मुक्त होता है। Of princely love princely love मतलब राजाओं का प्यार जो राजकुमारों को दिया जाता है, उस प्रकार का प्रेम, राजसी प्रेम हम कह सकते हैं कि जो राजसी प्रेम के लिए, प्रेम की वह चिंता नहीं करता, आर अथवा वल्गर ब्रीथ अथवा सामान्य लोगों की आलोचना, जो राजाओं के प्रेम अर्थात या अथवा सामान्य लोगों की आलोचना जैसे सांसारिक चिंताओं से वह एकदम मुक्त होता है। ऐसा व्यक्ति इस प्रकार की चीजों से पूरी तरह स्वतंत्र होता है। वह न तो किसी के प्रेम का आकांक्षी होता है और न ही सामान्य लोग भी, सामान्य लोग आलोचना करने वाले लोग उसके बारे में क्या सोचते हैं, क्या कहते हैं, वह उस, उनकी भी चिंता नहीं करता है। और हु हायथ, हायथ मतलब हाइज मतलब रखता है, रखती है के भाव में हाइज का प्रयोग किया जाता है, आप लोग जानते होंगे। तो हु हायथ, जो हायथ रखता है his life अपना जीवन, फ्रॉम से र्यूमर्स अफवाहों से फ्रीड स्वतंत्र, जो अपना जीवन अफवाहों से स्वतंत्र रखता है। हुज कॉन्सियंस जिसकी अंतर आत्मा इज़ होती है हिज उसकी स्ट्रांग मजबूत रिट्रीट शरण स्थली, जिसकी अंतर आत्मा उसकी मजबूत शरण स्थली होती है। और जो वह व्यक्ति, वह प्रसन्न जीवन का व्यक्ति जो अफवाहों से पूरी तरह अपना जीवन स्वतंत्र रखता है और तथा उसकी अंतरात्मा जो होती है वह अपनी अंतरात्मा की आवाज पर ही वह पूरी तरह निर्भर होता है। हुज स्टेट जिसकी स्थिति कैन सकते हैं not neither न तो फ्लैटर्स चाप, चापलूस लोग फीड उठा सकते हैं, जिसकी स्थिति का फायदा चापलूस लोग नहीं उठा सकते हैं। और नार न तो रुइन बर्बादी मेक बनाती है ऑपरेसर्स अत्याचारी लोगों को, अन्याय करने वाले लोगों को ग्रेट महान, जिसकी स्थिति का फायदा न तो चापलूसी करने वाले लोग उठा सकते हैं और न ही न ही उसकी बर्बादी किसी अत्याचारी व्यक्ति को, दुराचारी व्यक्ति को, अन्याय अन्याय करने वाले व्यक्ति को महान भी नहीं बनाती है। हु जो इनविस घृणा करता है, नन किसी से नहीं, होम जो चांस अवसर पाकर डथ रेज उठते हैं। और जो उनकी घृणा नहीं करता है जो अवसर पाकर उठते हैं और नार विष न ही उनकी बुराई करता है। जो किसी भी व्यक्ति का, जो व्यक्ति अवसर पाकर उठते हैं या भाग्यवश वो जल्दी पैसे वाले बन जाते हैं या पावरफुल बन जाते हैं या सफलता को प्राप्त कर लेते हैं, वह न तो ऐसे व्यक्तियों से घृणा करता है और न ही ऐसी, ऐसे व्यक्तियों की वह बुराई करता है। हु जिसने नेवर कभी नहीं अंडरस्टूड समझा, जिसने कभी नहीं समझा how deepest कितना गहरा वाउंड्स घाव आर गिवन दिया जाता है विथ प्रेज प्रशंसा से। और जिसने यह कभी नहीं समझा कि प्रशंसा से कितना बड़ा घाव, कितना गहरा घाव दिया जा सकता है, एक प्रसन्न रहने वाला व्यक्ति इस प्रकार की चीजों से वह बिल्कुल ही बिल्कुल ही अनभिज्ञ रहता है। और nor rules of state, nor rules of state मतलब एक प्रसन्न जीवन का व्यक्ति वह स्टेट अर्थात राज्य के रूल्स नियमों को नहीं मानता है। और एक प्रसन्न रहने वाला व्यक्ति राज्य के नियमों को नहीं मानता है, बट लेकिन रूल्स ऑफ गुड, लेकिन वह अच्छाई के नियमों को मानता है कि अच्छा क्या है और बुरा क्या है, उसके पास इसकी समझ होती है और अच्छाई के अनुसार वह व्यक्ति कार्य करता है। जो व्यक्ति, इस लाइन को एक बार फिर से ध्यान दे लें बच्चे, कि जैसे जिस व्यक्ति ने ये कभी नहीं समझा कि प्रशंसा से कितना गहरा घाव दिया जा सकता है और वह राज्य के नियमों को नहीं मानता है, लेकिन वह अच्छाई के नियमों को मानता है। हु जो गॉड भगवान की doth late and early pray, late and early देर सवेर प्रे प्रार्थना करता है, जो भगवान की देर सवेर प्रार्थना करता है, मोर अधिक ऑफ his grace मतलब उसकी कृपा के लिए अधिक then से गिफ्ट उपहार टू लेंड मतलब प्राप्त करने से, लेंड मतलब देने से, अर्थात ईश्वर उसे उपहार दें इसलिए नहीं बल्कि वह उनकी कृपा के लिए भगवान की, ईश्वर की वह देर सवेर प्रार्थना करता है। एक प्रसन्न अर्थात कवि के कहने का तात्पर्य है कि एक व्यक्ति जो हमेशा प्रसन्न जीवन जीने वाला व्यक्ति होता है वह भगवान की, ईश्वर की देर सवेर प्रार्थना तो करता है, लेकिन उनकी कृपा के लिए, न कि इस भाव से कि भगवान उसे कुछ दें।
हु जो इंटरटेन्स व्यतीत करता है the harmless day, the harmless day अर्थात हानि रहित दिन। द आने का मतलब कि यह दिन मतलब एक निश्चित दिन बन गया, मतलब कोई भी उसका कोई निश्चित दिन है। आप लोग जानते हैं कि द का प्रयोग हमेशा किसी निश्चित वस्तु, व्यक्ति या स्थान से पहले किया जाता है जिसकी निश्चितता व्यक्त की जाए। मतलब कि जो अपना हानि रहित दिन व्यतीत करता है विथ साथ ए वेल चूजन, एक अच्छी चुनी हुई बुक किताबों के साथ, आर अथवा फ्रेंड अथवा मित्रों के साथ। एक प्रसन्न जीवन का व्यक्ति, एक व्यक्ति जो हमेशा एक प्रसन्नता पूर्वक जीवन व्यतीत करता है, वह व्यक्ति अपना हानि रहित दिन एक अच्छी चुनी हुई किताबों अथवा मित्रों के साथ व्यतीत करता है। This man, यह व्यक्ति, इज होता है फ्री स्वतंत्र, फ्राम से सर्वाइल दासता के बैंड्स बंधनों से, और यह व्यक्ति दासता के बंधनों से स्वतंत्र होता है, अर्थात वह किसी की दासता स्वीकार नहीं कर सकता, वह किसी का दास नहीं बन सकता। आप होप टू राइस मतलब उठने की आशा, आर अथवा फियर भय टू फॉल गिरने का। उस व्यक्ति को उठने की आशा और गिरने का भय जैसे दासता के बंधनों से वह व्यक्ति हमेशा स्वतंत्र होता है। मतलब अर्थात लेखक के कवि के कहने का तात्पर्य है कि उस व्यक्ति के एक प्रसन्न जीवन के रहन, जीवन जीने वाले व्यक्ति का की जो आशाएं होती हैं वह आशाएं बहुत बड़ा आदमी बन जाने की नहीं होती हैं, और न ही उसे किसी चीज का भय होता है, किसी चीज की हानि का भय होता है। वह व्यक्ति हमेशा सच्चाई के नियमों पर चलता है, अच्छाई के नियमों पर चलता है, सही चीजों को वह मानता है। मतलब इस लाइन को फिर से देखेंगे बच्चे कि this man, यह व्यक्ति, इज होता है फ्री स्वतंत्र फ्राम से सर्वाइल बैंड्स दासता के बंधनों से। यह व्यक्ति दासता के बंधनों से मुक्त होता है, उसे न तो गिरन उठने की आशा होती है और न ही उसे गिरने का कोई भय होता है। और लॉर्ड ऑफ हिमसेल्फ, लॉर्ड स्वामी होता है, मालिक होता है, ऑफ हिमसेल्फ स्वयं का। ऐसा व्यक्ति स्वयं का मालिक होता है, स्वयं का वह स्वामी होता है। दो यद्यपि की Not of lands, यद्यपि वह किसी बड़ी भूमि का अर्थात किसी बहुत बड़े जागीर का वह स्वामी नहीं होता है, लेकिन वह स्वयं का, वह खुद का स्वामी होता है। वह किसी के बस में आकर, किसी के प्रभाव में आकर वह कोई कार्य नहीं करता है। एंड और हैविंग नथिंग, और हैविंग रखते हुए नथिंग कुछ नहीं, और कुछ न रखते हुए भी ही वह हैथ रखता है आल सब कुछ, और कुछ न रखते हुए भी वह व्यक्ति सब कुछ रखता है। ऐसा व्यक्ति एक प्रसन्न जीवन का व्यक्ति स्वयं का मालिक होता है, बहुत बड़ी जागीर का मालिक नहीं होता है, और कुछ न रखते हुए भी वह सब कुछ रखता है। मुझे आशा है कि बच्चे इस पाठ को न समझ में आए तो रिपीट करके देखेंगे और इस पाठ को पूरी तरह तैयार करेंगे, मीनिंग्स इसकी एक एक लिखेंगे, पूरी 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 तरह से इसका एक नोट्स तैयार करेंगे। वीडियो को अपने मित्रों के पास, अपने साथियों के पास, जो पढ़ने वाले बच्चे हैं उनके पास इसे शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। अगली वीडियो में अगले पाठ के साथ फिर से मुलाकात होगी। धन्यवाद।